सो हेलो नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का दोस्त जय और आप देख रहे हो jay ka gyan यूट्यूब चैनल। दोस्तों यदि आप एक यूट्यूबर हैं तो इस तरह का आप सभी को एक मेल आया होगा। तो दोस्तों इस मेल के अंदर क्या कहा गया है और आपको क्या करना है उसकी पूरी जानकारी मैं आप सभी को बिल्कुल शॉर्ट में बताने वाला हूं। तो वीडियो दोस्तों बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाया था, पहले भी हम एक मेल इसके बारे में आ चुका था, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर ये जो कहने वाला है, ये जो मेल है इसके अंदर ये कहा गया है कि आपको इकतीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस यानी कि इकतीस तारीख लास्ट बता रहा है, ठीक है। तो इकतीस तारीख के बीच में आपको यहाँ पर क्या करना है उसकी पूरी प्रोसेस मैं बता देता हूँ, ठीक है। तो दोस्तों सबसे पहले तो आप सभी को ये समझ लेना है कि ये मतलब ये मैसेज कहना क्या चाहता है। तो दोस्तों सबसे पहले तो मैं आप सभी को बता देता हूँ कि इस मेल के अंदर ये कहना चाहता है कि अगर आपका जो भी टैक्स कट रहा है, ठीक है, मतलब आपका जो भी यू एस टैक्स कट रहा है उसकी पूरी जानकारी अगर आपको मेल थ्रू चाहिए, ठीक है, आपको मेल थ्रू चाहिए तो आपको यहाँ पर एक फॉर्म सबमिट करना पड़ेगा, ठीक है। तो वो फॉर्म किस तरह से आपको सबमिट करना पड़ेगा वो मैं आपको यहाँ पर स्टेप बाय स्टेप समझा देता हूँ। यहाँ पर नीचे इसकी पूरी जानकारी भी दी गई है, ठीक है। तो सबसे पहले दोस्तों आपको गो टू AdSense पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर गो टू AdSense पे क्लिक करने के बाद आपको कोई भी एक ब्राउज़र सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्रोम ब्राउज़र को सिलेक्ट कर लिया है। तो यहाँ पर आपको थोड़ी देर के लिए वेट कर लेना है। तो यहाँ पर हमारा AdSense हमारे सामने ओपन हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है मैं आप सभी को समझा देता हूँ। ऊपर आपको थ्री लाइन पे क्लिक कर देना है और नीचे आपको यहाँ पर पेमेंट पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आपको पेमेंट का एक ऑप्शन मिल जाएगा। दोस्तों यहाँ पर आपको पेमेंट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने पेमेंट इन्फो का पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। अब आपको यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आने के बाद दोस्तों आपको मैनेज सेटिंग पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर मैनेज सेटिंग पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपको यूनाइटेड स्टेट टैक्स इन्फो पे क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर दोस्तों आप जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा मैनेज टैक्स इन्फो, ठीक है। तो सिंपली आपको मैनेज टैक्स इन्फो पे क्लिक कर देना है। तो दोस्तों मैनेज टैक्स इन्फो पे क्लिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर एक पेज ओपन हो जाएगा और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज डिलीवरी प्रेफरेंस, तो ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। अब दोस्तों आप यहाँ पर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको गो पेपरलेस पे क्लिक कर देना है और यहाँ पर I expect paperless delivery एग्रीमेंट पे क्लिक करके आपको यहाँ पर अपडेट डिलीवरी प्रेफरेंस पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका ये फॉर्म सबमिट हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप सभी को पता चल गया होगा कि जो मेल आया है उस मेल के अंदर हमें करना क्या है, ठीक है। तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को दोस्तों ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना।